हलो फ्रेंड आज हम काया पलट का नेचरल हैर कलर कैसे करें वह भी ग्लोबल वह मैं बता दू सबसे पहले काया पलट का मिटी से बनाया हुआ नेचरल शेंपू है जो शेंपू हम प्रीवोश और कोश्ट वोश में यूज कर सकते हैं तो यहां मैंने क्लाइंट के बालों को इ लिस्करी के इस तरीके की पैस्ट बनाई यह आप देख सकते हैं मैरी यह पेर इस तरीके से बनी हूई है अब मैं मेरे कलाइंट के बालों में एप्लिकेशन कर रही हूँ पूरी एप्लिकेशन हो जाने के बाद 35 मिनिट का स्टे रहेगा और उसके बाद में मेरे क्लाइंट के बालों में रींस करूंगी रींस के साथ काया पनट का मिट्टी से बनाया हुआ जो कंडिशनर है जब हमें ग्लोबल करना है आप देखो यह है है मगर पूरे पूरे बालों में अच्छे से नौट भी निकल रही है अच्छे से एप्लिकेशन भी हो रहा है और शोचाने के बाद लास्ट वाला रिजल्ट भी मैं आप लोगों को बताऊंगी एक किस तरीके से करते हैं बहुत सारे लोगों की कंप्लेंज होती हैं मार्के यूज करनी है तो आप लोग एक आया पलट का हैर कलर यूज कर सकते हो जो हीना बेज है पाउडर बेज है और पूरी कीट है हमारी जो मिट्टी से बनाया हुआ शेंपू है और मिट्टी से बनाया हुआ कंडिशनर तो नेच्रल प्रोड़क्ट को इस्तमाल करें आप सो स्टे हेल्थी फ्रैंड्स पस 35 मिनिट के बाद जो भी में रिजल्ट करूंगी दुबारा से मैं एक चोटा सा वीडियो बना के आप लोगों को बेज होंगी अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारी यह नहीं प्रोड़क्ट की जानकारी नहीं हल्थ के बारे में जानकारी अगर आप लोगों को अच्छी लगती हो तो लाइक का बटर जरूर दबाएए तो आप लिए प्रोड़क्ट के वालों में को चुकी है तो अब इसको बॉष कर रहा है तो अब जह देख तक पे होते हैं और वाश की आने और चाहर बूद में है प्लाश द्राइब करें अब देखो यो इसको इसको बटर पर जाना है अब देखों फुप्यों इसको बेड़े क्लैंट को चाहिए ताँ अपर आपको बताँ के बालों में हमने काया पलट का इनेचरल हैर कलर किया है तो ए बालों में आप लचक देखो कितनी लचक है और शाइन एक एक बाल हमें यहां से खुला नजरा रहा है एक बाल तो ए वाली नेचरल शाइन हम लोगों के बात आ चुकी है कि अगर हम कलर बेज करेंगे तो हमारे बाल मुखे सुखे हो चाहेंगे वह मारे पाल में कोई प्रॉब्लम होगा वगर आप यहां देखो बालों की लचक भी देखो और नेचरल कलर शेड देखो और नहीं तो कोई इचिंग हुई है अपने क्लाइंट के इस बालो में तो हम हम क्लाइंट से ही सीधा सीधा पूछे आपने एक आया फिलन चल्ला बेजर है और बाल थोंड़ बहुत अच्छा लग रहा है तो देखा क्लाइंट में भी बहुत अच्य नहीं दिक है तो आप भी आपके नियर के सालोन में करवाना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन पोक्स में लिकाया इस नमबर में जुट एक कॉल किजी आप जी सीटी में जीदी स्टेज रिए वहां पर नियर बाई सलोन का हम नमबर देंगे जहां पर काया पलित का कलर हो रहा है है